महादेव ही सब कुछ है इस समुतार में सभी सीव है और सीव ही सब कुछ है सीव ही आदी है और सीव ही अन्थ है वो अनन्थ है और जब जब हम महादेव की बात करे तो प्रभुक के पास रहकर उनका सेवा करने वाला नंदी को हम कैसे भूर सकते हैं जहां पर भी भागवान स कीमुर्टियर्ट होतीच फ्रकार वागवान सीव के दर्सबर और पूजर्ण का महत्व है उसनी प्रकार नंदी का Хाध pains भ्यवाग मानुकमरा Hyperrav Agans पुस्मानुकाम्ना को जरूर पहुचाते हैं आपने देखा हुआ कि नंदी मंदीर के बाहर बीराजमान होते हैं तो आखिर क्या है इसके पिछे का रह से आये जानते हैं वीडियो में वीडियो श्टार्ट करने से पहले अगर आपनी हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किय है तो अभी कर ले और कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव जरूर लिखें सास्त्रों में इस बात का जिक्र किया गया है कि नंदी को यह वर्दान दिया था कि जो भी भक्त कुम्हारे कान में आकर अपनी मनुकामना कहेगा उस भक्ती सभी एक्थाए जरूर पूरी होंगी कहा प्राइब नंदी के पिता स्रीलाद से रिलाद में जमकर भोले नाज की तपस्या कि ताकि उन्हें एक सांतान की प्राप्सी हो जाए और उनका वंस आगे चल पाए अगवान सीव ने के फट्वर्था पसे से पसंद होकर उन्हें एक पुत्र का वर्दान देदिया वर्दा पादा चल तो महादेव की आदना से मिर्तियों को जीतने के लिए वो बन में चला गया और वह वहाँ पर जाकर जीव जी का ज्यान करना सुरू कर दिया भागवान स्टंकर नंदी के तपस्ट्या से प्रसंध हो गए और उसे वर्दान या कि नंदी तुम मिर्थी और भय से तुम हमेशा हमेशा के लिए मुख्त हो मैं तुम्हें अजर और अमर होने का वर्दान देता हूं नंदिक कैलास पर निरंतर भागवान सिव की सेवा और अराधना करता था कोई भी महादेव से मिलने आता तो पहले नंदि से मिलना अनिवारे हो गया था फिर एक तिन सिलाद भागवान सिव के पास एक अजीब बिड़मना लेकर पहुँचे दरसर सिलाद ने संथान का वर्दान इसलिए मांगा था जिसकी उनकी संथान अब होई नहीं बची थी और सिर्फ एक नंदि ही बचा था लेकिन वो भी महादेव की सिवा में ब्योस्ट था इस वज़य से इलाद को लगा कि उसका वर्दान पूरा ही नहीं हुआ है तुकि उसे पीता का सुख भी नहीं मिला, ये सुनकर महादेव ने नंदी को बुलाया, महादेव की प्रेम नंदी से अपने पुत्र समान ही प्रेम करते थे, लेकिन उनों और फिरी भी नंदी को कहा कि उसे पुत्र होने का दाईतो निभाना होगा, इसके बाद सिलाद के देखकर तिलाद एक बारपुन महादेव के पास गए और उनसे प्रात्ना की की वे नंदी को वापिस अपने पास बुलादे यूँकि वो अपने पूत्र की ऐसी दासा नहीं देख सकते थे और साथ ही उनका वंस इस बात का प्रतिक होगा कि भागवान की अपने पूत्र के सम वो भी नंदी से प्रेम करते नंदी की इस अतुले प्रेर्म को देखकर ही महादेव नंदी को यह वार्दान दिया कि कोई भी प्रात्ना अगर उज्टक पहुचानी हो नंदी की कान में उससे बोल दिया जाए उसकी प्रात्ना सीधा मेरे पास पहुची जाएगी यहां तक पहुचाने के लिए नंडी के कान नंडी सदेव हैं भागवान सीव के साथ रहते हैं इसके बाद देवों को त्राकार नंदी बने नंदेश वर एक मर्गुर्य जी ने भी एक अतेयंद कठील कि प्रस्टिथी आने पर नंदी के कान में महादेव का तपस्य तोरने के लिए कहा था। जिसके बाद महादेव ने अपनी तपस्यर तोरिती और उस प्रस्टिथी का सामना किया था। तो इस कथा से हमें यह सीख मिलती है कि महादेव अपने सारे भव्तों को अकेला कभी नहीं छोड़ते और आरिक मनेताओं के अनुस्तार बार में अभूतों के पुत्री तुरेशा के साथ उनका बीवा होगे स्क्राइब दोस्तों अगर मन साफ हो और भागवान की प्रति सच्षी आश्टा हो तो वे मनुष्य के उधार अवस्य करते हैं दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और क्यानल को सब्सक्राइब परें कि आपको ऐसा ही वीडियो हमेसा मिलता ही रहेगा अन्यवाद